लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें हुआ जो जो हुआ सब्सक्राइब करें प्रेस करें बन्हिंटर करत है ठारी नहिं को छिया वो चिर दो अुर्ड, हstein हम वो चिर दो आओज बिल्लाही मिन श्वेटानिय। बिस्मिल्हिर्रह्मानी ररहीम काल रसूल उल्ही सुल्णल्लाहु आल्युम एफ्सालम काल एं तुम्न पिल्लही वाल्युमि अख्री वालमना कि आपने जो कहा था तैयार हो गया है कि अरे ऐसे वक्ते कहां से यह फोन बच गया यार क्या है चोटे सर आप जरा नीचे आकर देखिए आपकी कार कहां खड़िये नीचे आकर हलो मैं अपनी कार वाँ छोड़के अपने दोस्त के आप पॉंडी चेरी में हूं मैं क्यों क्या हुआ कोई परिशानी है क्या सर आपकी वाइफ घर में होंगी उन्हें भेज दीजे अल कर दो जाना है आठी को हस्पिटल जाना है आए बेठी है आप आपके आगे आजाओ पैटाए ठांक्स भया मैं आगे बठ जांगा अठीके तुरह सर किया आप एंटिबाटिक्स सिरप अधालो हलो एक्सक्यूज मी यह क्या है टैबलेट यह तो मुझे भी पता है इतना बड़ा हॉस्पिटल है इतनी बड़ी फार्मसी है फिर भी इस हॉस्पिटल के स्टाफ में रस्पांसिबलेटी नाम की चीज नहीं है क्या दस तारीकों इसकी डेथ हो गई है इसकी डेथ हो गई नहीं समझे इसकी एक्स तुम्हें तुम्हें देती हूं तुम्हें खाओगे क्या इतनी बड़ी लापरवाही जिस दवा की डेट इस्पायर हो चुकी है उससे जान भी जा सकती है यह सारी बाते मैं तुम्हें सिखाऊं क्या कंज्यूमर कोड तक जा सकती हूं समझे तुम सॉरी डॉक्टर देर हो गई कोई बात डॉक्टर हो पहले बताना चाहिए था ना थैंक्यू ठीक मैं दावय यह चेक कर लेता हूं ओके सर बीवचे इतना कुछ सुना गया मैं ज़रा बाहर गया हुआ था क्या हुआ क्या हुआ यहीं देखकर मेरी बच्ची बस टाइम पास करती रहती है आपके साथ तो ऐसे ही टाइम घुजड़ी तो सर्फ जुबानी लड़ाती रहेगी या लड़के का फोटो भी देखेगी कौन लड़का जाकर देख तो सही तेरी टेबल पर है क्यमेस्ट्री नहीं जमेगी इसलि कि चोटी बेहन की किसी की परवाद नहीं करूंगी और लड़का खांदान वाला है तो बिल्कुल नहीं चलेगा मुझे परिशान मत करो मा केला ही रहता है बेटा मुझे पढ़ा लिखा लड़का चाहिए सिर्फ पढ़ा लिखा नहीं है एक अच्छा डॉक्टर है देख ल अब ही तो मुझे देखकर इतने प्यार से मुस्कुरा रहा था लवस्ते सब निकाला क्या यह लीजी साहब सब नॉमल है ना यह क्या लास्ट मैंन बहुत कम प्रॉफिट हुआ एक सोतीन का फाइल यह मेडिसीन बहुत कॉस्टली है यही दवा आपको बहुत सस्ते में मिल जाएगे वहां से खरी लीजेगा मैंने लिखती है हॉस्पिटल में एड्मिठोनी की ज़वरत नहीं है सुन एक गोरी सी ब्लू जीन्स पहनकर एक लड़की आई थी वह आपके बारे में पूछ रही थी क्या पूछ रही थी आपका फुल नेम सलीम है क्या कितने सालों से यहाँ पर काम कर रहे हैं आप में कोई बुरी आदत हैं ऐसा पूछ रही थी ओके सिस्टर थेंक यु कुछ सलीम वही तुमसे क्रास काम है जरा इदह राना हाँ जआ जआ ज़ा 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 किया बात है मॉका मिल रहा है इसी के लिए आपने मुझे बुलाया एक लड़की खुद बुलाये तो सोचो किस सिरादे से बुलाया होगा समस्दार हो ना तो फिर ये सवाल क्यों क्या चाहती है सलीम शराफत के चादर ओड़े हुए सच में एक शरीफ लड़का है या फिर चादर के पीछे एक मंचला आशिक है ये जानने के लिए हम दोनों के बिच कोई ना कोई कनिक्शन होना ज़रूरी है ठैंक्स मैम, रॉंग नंबर किसी और को दिल देने से पहले याद कर ले नहां ठीक है मैडम इसलीम सलीम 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 तु इस कमरे से बाहर आ रहा है अंदर तो बहुत बड़ी कयामत थी यार रुक सलीम अरे मैं तुझे खास बात बताना चाहता हूं एक खुबसूरत परी जैसी लड़की तेरे बारे में पूछ रही थी यार क्या पूछ रही थी यही कि डॉक्टर सलीम कैसा लड़का है लड़कियों के साथ कैसा रहता है क्या उसका किसी लड़के की साथ कोई टांगा वाका तो नहीं है और पूछ थी रूटेर कि सब्धा हो गिया तो मैंने कह Japan वहाद मीं है तो यह सब उस ने तुमसे पूछ नहीं नहीं यह तो वह और उसे पूछ रही थी मैंने तो काया कि वह सभी के साथ अच्छा है सली में कोरा कागज है उस पर जो भी कहानी लिख दी जा है बस वही मान ली जाएगी सर यह लड़की है कुछ दिर पहले आकर आपके बारे पुस्ताच कर रहे थी सर इसने हाँ सर कब गई वह अभी गई है सर किस तरफ उस तरफ गई है सर थोड़े दूरी पहुंची होगी मैं अभी आता हूं शादी से पहले ही गदा बनकर उसके पीछे दोड़ रहा है तुम चल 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 चलते हैं चुच्छा बैठना चल्दी बैठ यह दिखना रहा है कुछ और भी पूछना बाकी रह गया क्या मैडम हमारे स्वीपर से जाकर के पूछ दीजिए कि मैं दिन भर में कितनी बार बात्रों जाता हूं नहीं बिल्कल जूट मैंने तो उससे पूछा कि त पूछ लीजे मैंने उससे बुच्छा कि तुम्हें चोरी वोरी क्या तो नहीं है इसमें गलत है क्या पूछताच किये बिना मैं ऐसे शादी कैसी कर लो अगर तुम डॉक्टर हो तो क्या हो गया आंक मूब बंद करके विश्वास कर लों क्या घर वालों का और बाहर वालों टेंप्रेरी अड्रेस सब कुछ है पढ़ लीजेगा कुछ रह जाए तो फोन कर लीजेगा यह मेरा नंबर मेरे बारे में जानने के लिए हॉस्पिटल के चक्कर लगा कर अपनी सेहत मत खराब कीजिए हलो सलीम वेर आरे यू सर में अंदर ही आ रहा हूं ओ सलीम आ जाओ कमान मैं गुड इवडिक सर तुम्हारा इंतिजार कर रहे हैं ही इस मिस्टर देवराज है तुम्हारे जैसे ही ये सोशल वर्क करते रहते हैं मैं भी आप ही के तरह का हूँ सोशल एक्टिबिटी का बहुत शौकीन हो आपका मैंने बहुत नाम सुना है सलीम जी थैंक यू लेकिन टाइम की कमी के वज़े से मैं भी शारदा ट्रस्ट का एक मेंबर हूँ समय निकल कर डोनेशन कलेट करता हूँ अगर आप लोग कुछ डोनेशन देंगे तो तो बहुत बहुत शक्रिया सर इस छोटी सी रखम से खुश्मत होना सलीम और भी बहुत कुछ है यह भी तुम्हारे लिए यह क्या है सर वाह देव राज जी मुझे भूल मत जाना यार यह पचास लग आपके लिए हैं आप चाहते क्या है क्या बताओ अमारा सलीम ना बहुत शार्प है इम आई राइट सलीम देखिया सलीम सब हमें आपका साथ चाहिए उसी काम का एडवांस है कल आप जिस पेशन का ऑपरेशन करने जा रहे हैं वो बचना ने चाहिए वो पेशन मेरा भाई ही है अब यह मत पूछना कि मैंसा क्यों चाहता हूं वह मेरा फैमिली प्राप्लम तुम पर आच ना आए कि मेरा काम छोटे से काम में तुमेरा साथ देतो तो देखना तुम रात और रात कहां पहुंच जाते हो नई सलीम मुझे छोड़ दो सलीम प्लीज प्लीज सलीम क्यों डर लग रहा है तुम्हारी जान जान है और दूसरों की जान खेलो ना गलत जिगह दस तक दिया है तुम ने तुम दोनों में से कोई भी हॉस्पिटल के आस पास दिखा तो चान से मार तूंगा सलीम वह एक लाख रुपए है रिसेफ्ट डोनेशन लॉटाया नहीं जाता आइम एक्स्रीबली सॉरी सार्व एक जूस लाने में एक जूस लाने में इतनी देर, useless fellows क्या है ये औरेंज जूसे मेडम आपने यहीत ओरर किया था तुम्हें लगता है कि मुझे कुछ काम वब नहीं है क्या? मैंने कब और दिया था और तुम कब ला रहे हो? फ्रेश जूस है मैं इसलिए थोड़ा टाइम तो लगता ही है यह तुम्हें पहले बताना चाहिए था ना रिस्पंसिबल फेलो इतनी देर तक बैटने के लिए टाइम नहीं है मेरे पास काम रहा होगा कभी कभार हो जाता है मेरी ही गलत चॉइस है मुझे होटल पसंद नहीं है चलो तुम बैठो मैं जा रही हूँ निशा? मैं जा रही हूँ Excuse me sir What is this? पाँच रपया sir I know Tell me Salim Why are you doing like this? Sir यह पांच रुपया एक emergency case का किया हूँ पेशेंट का treatment का फीस है OPD में चार्च करवाने का minimum चार्च तीन सो रुपया है यह चांते हो ना, बताओ Salim जानता हूँ sir Then why? हॉस्पिटल के सामने ही बेहोश हो गया था इसलिए यहां लेकर रहा है Not again उसके लिए तुमने उससे पांच रुपय लिये उसके पास यही पांच रुपय थे sir उसके रेलेटिव साने तक तुम वेट कर सकते थे वो गरीब था sir, उसके साथ कोई नहीं था मैंने कोई धर्मशाला नहीं खोल रखा है अजिए हॉस्पिटल खोला है You may go now Thank you sir Sir, Operation Theater में कुछ प्रॉब्लम है Swaminathan Sir ने आपको बुलाया है Hello Ma'am, Sir एक Emergency Operation में है Ma'am Hello तुम कौन हो? मैं रिसेप्शनिस बोल रही हूँ मुझे सलीम से बात करनी है जरा फोन उन्हें ले जाकर दोगी Ma'am, आप एक मिनिट वेट करेंगी पताने इन लड़कियों के बीच में क्या कर रहे है Hello मैं डॉक्टर स्वामी बोल रहा हूँ Salim ने कहा है कि इन्विटेशन कार्ड लेकर सीधा घर चली जाओ आप्टर नून में वो आपसे I hate you मुच्टर नून पसने हो आओ बेटा नमस्ते मा जी आप कैसी है मैं ठीक हूँ तबियत कैसी है ठीक हो बेटा दादा जी सलीम कैसे हो बेटा मैं ठीक हूँ आओ बेठो दादा जी शादी के पहला निमंत्रड आपको दे रहा हूँ निशा बीटिया तुम्हें पसंद है ना बहुत पसंद है निशा ने कुछ कहा क्या निशा थोड़ी जिद्दी है बेटा उसे जो भी कहना है मुँपर कह देती है तुम्हें उसे हर वक्त एड़जस्ट करके चलना पड़ेगा आज के बाद इधर उधर भागना छोड़कर उसके हिसाब से ही चलना पड़ेगा तुम्हें ठीक है दादा जी मेरा टवल कहां है मैंने बातरूम में रखा है इस घर में कोई भी चीज जगें पर नहीं मिलती इस घर से चुटकारा मिले तभी सुकुन मिलेका उससे पहले नहीं गर में आना था तो पहले बता कर आना चाहिए सबको फादू समझ रखा है क्या जब चाहो मुठा कर चले आते हैं मैने जो कहता था वो बनाया हमेशा अपनी मजी का करती हो पर सॉरी कहो किसे चाहिए तुम्हारा सॉरी येए लृट सॉप सॉरी मैने कहा नहीं भी भुईному का ह चौट ये लिड्न ही कर संथी मैने change किया सॉरी मैं तुम्हारे लिए लीव देकर आया हूँ, आज अम बाहर जाएंगे, ओके? ये पीछे वाले इतना हॉन क्यों बजा रहा है? एए! कैसे गाड़ी चला रहा है भई? ज़रा समझ नहीं है क्या? खूमना है तो मैदान में जा, रोट पे चलना है तो रोट जैसा ही गाड़ी चला, वारा सामने है तो गाड़ी उड़ा तुम्हें इतना कुछ कह कर चला गया, तुम सुनने के लिए पैदा हुए हूँ क्या? देख और और पूरा खाली पड़ा है, सिगनल नहीं है, पुलीस नहीं है, थोड़ा तेज चलाओ ना? हाई निशा, हाँ बोल, मैं सूरिश के साथ बाहर जा रही हूँ, मेरे घर से फोन आया, तो कह ना कि मैं तेरे साथ हूँ, ठीक है? ओके, बाई, थेकार में फोन करकी परिशान करती है, सुनो सलीम, तुम सलमान की तरह सिक्स पैक्स क्यों नहीं बनाते? इस बसे लिए सलमान बहुत पसंद है, लड़कों के दॉचर से लड़कों के दिल पर क्या बीथती है, तो पहला सवाल मुद्टु कुमार से, सर ये प् गुमाने ले चलो उधर गुमाने ले चलो और हमारी जेवें अकसर खाली कर देती और अगर नहीं लेकर गया ना सर तो कहती है मेरी वो सहली का फ्रेंड उसे वहां गुमाने लेकर गया था ताने मारती है और जीना हराम कर देती बेवकूफ हमेशे लड़कियों को ही कल अंसान जगे में लेजा कर खत्म कर देना चाहिए सारे मर्द ऐसे होते हैं कि अब कि अब कि अब अब है ये अब कि अब तुमने जान बूज कर हाथ लगाया मैं तुम जेसु को अच्छी तेरे जानती है पदमाश का ही के, कव में गुद्टे का ही के, जिर्फ को चेड़ते हो, हां? जाता बोली की क्या हो, निशा? इसने मुझे बीछे से धक्का मारा, यह बेकार मुह लगा है, तो लोह पदक्का क्यों नहीं लगा? ठोकर लगा, तो गलती से हाथ लगया, सौरी भी बहुता है, खीक है, जो अनाता हो गया, जाइए आतो, आओ निशा, गलती से लगया हो, क्या गलती से इसने जान मुझे कर किया पता है? जाना चाहिए, जैना, पॉर्णा ब एक राज़ो कर दो के सास्ते हो का राज़ोग्स है, जाना, भी बहुता है, जाना, जाना, बोल रहा है, व्हेुदाए, जाना, सौरी से अनुछ, कैने से थीक हो चाईगा? तुम सॉरे के रहे हूं तुम सॉरे रहे हो प्लीज प्लीज चल Grade रहे है किया जर रहती ज़िए तो सॉखिना है उन्हें कहना चाहिए था यह सब करके लग को ऑर कि निशा के बाट तुन सुनो निशा मेरी बात सुनो प्लीज शबूए तुम मेरे साथ पहली वार है तो उनके साथ जाकर देखिलो, मुझे नहीं देखिने लुटा देखो प्रॉल्लम बढ़ने से बढ़ती है, ऐसे थोड़ी होता है, निशा तो मेरी बात तो सुनो, क्या कर रही हो तुम? देखो निशा यह जगड़ा करना हम लोगा काम नहीं है, हम लोग यहां पर देखो, हम यहां फिल्म देखने आया थे शांति से देखेंगे चली जाएंगे निशा तुम क्या सर रही हो बस बोगया इससे ज्यादा में नहीं जर सकती हम दोनों की परीज कभी नहीं चम सकती तुम जाओ यहांसे प्लीज्टी निशा कुछ नहीं प्लीज नियुक्त है अ हुआ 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 है हुआ है आओ बेटा आओ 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 नास्ते बच्ची ने बताया था कोई एमर्जंसी ओप्रेशन है इसलिए तुम नहीं आसके निशा देखो बेटा दामाद जी आए है है था अ हिसा देखो निशा। क्या है। आस तुम्हारा बद्धी है क्या? हाँ है तुमनों मुझे पहले क्यों नहीं बताया क्या ज़रूरत है तुम ठहरे एक डॉक्टर मैं तुम्हें अपना बद्धे बताऊँगी तो तुम उसे देद्धे की तरह सेलब्रेट करोगे देखो निशा हमारा रिष्टात होने के बाद यह तुम्हारा पहला बत्धे है मुझे खुशी होती रहने दो अभी भी तुम ऐसे बात करे हो जैसे कितने बीमार हो कहीं बाहर चलोगी घुमने तांक यू है इस अहां हम पहुत बहुत शुक्रिया है चार महिने के बाद मेरा मन पसंद हलवा लाकए है कर दिया है बहुत लंबा गैप हो गया था यार फिर भी स्वामी नातनकी को एक यहाँ कार पार्किंग में क्यों टेल रहा भई कहीं सिग्रिट तो नहीं पी रहा है या फिर कोई और बात सलें यार तु यहां क्या कर रहा यह कुछ नहीं स्वामी बस ऐसे ही निषा ने कुछ कहा क्या, अरे पता नए यार कुछ कहा क्या उसने कुछ कहती तो तकलीफ नहीं होती, चार दिनों से हम मिले ही नहीं, आज कल वो मेरा फून भी नहीं उठाती अरे ये कौन सी बड़ी प्रोब्लम है यार, ऐसा तो हर किसी की जिन्दिगी में होता है दिल को कौन समझा है सौमी, मरते दम तक यह जख्म बन कर चुपता रहेगा सलीम, प्यार जो है न, वो हाईवे में तेज गाड़ी चलाने जैसा है एंजॉय करते हुए हम तेज स्पीड से जाते तो हैं, लेकिन जैसे हम स्लो हुए तो समझ लो, जिन्दगी कहीं कहीं करोटे बदल लेती है या फिर साथ छोड़ कर आगे बढ़ जाती है जो दिल को कंट्रोल कर लिया तो वही समझा आगे बढ़ गया ये बताओ आकिर हुआ क्या है एक काम करो ना सीधा जाके मिल लो उससे वही सोच रहा था सवामी, निशा के फ्रेंट से बोला कि वह उसे मनाया वह उसे लेकर आती ही होगी वही सोच रहा था कि वो आयागै तो उसे क्या बाते करूँगा अर्य छोड़कर ना यार वो तो सब एन मौकर पर आई जयाता है क्या सोच रहा है तू कि तू क्या बात करेगा तू कोई एक्जाम देने नहीं जा रहा है तू अपनी गर्फ्रेंड से मिलने जा रहा है जैसे तेरा दिल यह सोच रहा है ना कि तू उससे मिलेगा तो उससे क्या कहेगा वो भी बिल्कुल यही सोच रही होगी तो तू एक काम क कर बात करेंगी पर तु खुद को कंट्रोल रखना हम अपना टेमपर लूज मत करना और फट सी मिलते उसे चुम्मा दे देना यह ठीक है सौमी फिर कभी अरे क्या फिर कभी यार बार बार यह कह कि तु अपना टाइम वेस्ट कर रहा है तु उसे मनाएगा नहीं तो वह कर दो दुद कर दो कि थूपर एमा इएर दिस अजया वेस्ट किस अपना उसी तो वह तुद कि तु थिखिया नहीं प्राइना को और फिक है तुद कर दो भालोगे प्राइना प्रप्से कर दो आंगि कर दोजुआ कर दोगा है कोड़ की कीजी प्लीस कोई आने वाला है है, हैलो, फिलिस्टेशन? क्यों, निश्या, तेरा हिरो आएगा या नहीं? लबता सही भूल गयोंगे, उन्हीं आदिलाना पड़ेगा अब यह हाल है, तो पता नहीं शादी की बात क्या होगा यह तो गुस्ससे लाल हो रही है, यार हलो? यह सर, यह टॉक्टर सलीम का है, सर ऑपरेशन में हैं, आपको वेट करना पड़ेगा हलो? सलीम है क्या? सॉरी मैम कहा है? सर अभी ओपरेशन थीएटर में है, अभी बाहर नहीं आए मुझे आपने ही फोन किया था? हलो? पता है टाइम क्या हुआ है? सॉरी निशायव क्या सॉरी? मैंने तुमसे कहा था मेरे फ्रेंज को बिलाकर होटेल में पार्टी दो, हाँ? तुमने खोद ही कहा था ना? हम लोग यहाँ पर वीट कर रहे हैं और तुम अब पोन कर रहे हो कितनी इंसल्ट हो गई मेरी पता है? पर तुम में बता कर क्या फाइदा तुम तो मेरी जान लेने पर तुले हो अब मैं भी दिखाऊंगी कि मैं क्या हूँ यूसलिस फेलू चेहरे पे भी जखन, हाथ में भी चोट है, पैरों में भी घाव है और अंतुरूनी मार भी लगी होगी मैंने देख लिया है ठीक है आपको पुली स्टेशन में आना होगा तुम कोई अतराज तो नहीं है? तैंक यू सर्थ मैं चलता हूँ में में ले थेक से पहचान लो बहन थेक है चलवाओ सरीय कुछ बता नहीं रही ठीक है तुम जाओ सर आईए आप जाए सरोजा डॉक्टर क्या हो अनर्स ज़रा पाढ़े ज़ल्दी लो माजी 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 उठीए समझ के माजी कौन है या इतनी रात को सर आपके कहने के मताबिक इंक्वारी करने पर पता चला कि ठीक 7 बजे चक पोस्ट से एक वाइट BMW कार निकली थी सर उस गारी में एक लड़की और कुछ लड़के थे हाँ फिर हुलो मैं तंबी तुरह भोल रहा हुं सर मेरी बच्ची बिल्कुल बच्चों जैसी है, बहुत सीधी लड़की है, मुझसे भी नो पुझे, वो घर की दहलीज भी नहीं लांगती थी, वो को भी एक चीटी इतने को थिकलीव नहीं दे थी, मेरी बच्ची की ये हाल है, अब मैं इसके मिने कैसे जिऊँगी, जब से ये तीन साल की थी, तब से बोलती थी, कि जब मैं बड़ी हो जाओंगी, तो तुम्हें और पापा को काम नहीं कर रहे दूँगी, तुम दोनों को मैं घर पे मिठाओंगे खिलाओंगी, अब दिन रहा दें करके, भूख के प्यासे रहे के सर, इसे अच्छा लिखाया पड़ाया, अपने सपने को मार का, इसके सपने को पूरा किया, मेरी बच्ची की ऐसी हालत, किसने किया सर, माजे आप फिक्र मत कीजिए, आपकी बेटी सब कुछ बताएगी, मैं इसे ठीक करूँगा माजे, आप हिमत से काम लेजे, मेरे लिए भगवान मर गया है, आज से आप ही मेरे लिए भगवान है, किसे तुरह मेरे बच्ची को बचा लेजे, मेरे बच्ची को बचा लेजे, लड़की होश में आई, अभी नहीं सर, ओके लेकिन फीस कौन बरेगा, देखो अभी तक आडमिशन फीस नहीं पहुचा है सलीम, फीस बड़ी चीज है या उसकी जिंदगी बड़ी चीज है सर, ऐसे केस के लिए गर्वर्मेंट हॉस्पिटल बनी है सलीम, पैसे वालों के लिए प्राइवेट और ऐसे प्रॉब्लम्स के लिए गर्वर्मेंट, तुम लोगों के लिए पैसा ही सब कुछ है तो वो मैं भर दूँगा, हॉस्पिटल के रूल्स तुम जानते हो ना, रूल्स देखने का मेरे पास टाइब नहीं है सर, मेरा मकसद है उस दड़की को बचाने, क्यों, क्योंकि I am a doctor, ओके सलीम, तुमने जो भी कहा मैं सर को बता देता हूँ, लो उनहीं से बात करो, हलो सर, उस पेशेंट की हालत कैसी है, अभी तक उसे होश नहीं आया सर, जैसे ही आएगा मैं आपको फोन कर दूँगी, ओके सिस्टर, थैंक यू, ख्याल रखना, लेट नाइट आये थे क्या, एक लड़की की जान बचा कर, वो लड़की तुम्हारे लिए खास थी, और मैं वहाँ वेट कर रहे हूँ, सही थी, इसका तुम्हें जरा भी अहसास नहीं, हम, चलो, कोई बात नहीं, रात को सपनों में, तुम उसी के बार में सोच रहे थे, हम, देखो सलीम, you know, I love you, I love you very much, सलीम, सलीम, कहा हो, यार मैं हॉस्पिटल में हूँ, तुममें घर पे ओ, रात में इमर्जंसी केस था इसने लेट सोया हां पता चलगे अमडीव तुमसे बहुत नाराज है आकिर हुआ क्या था ये तो बताओ तुमसे मिलकर बताओंगा आता हूं अभी मुझे तुमसे कुछ बात करनी है खास बात है कुछ तेर के लिए अपना फोन आफ करोगे मैं जानता हूं तुम मुझे नाराज हो सौरी निशा मानता हूं मेरी गलती है सौरी कॉफी पीओगी अभी लाता हूं मैं ये शादी नहीं करना चाहती इंट्रिस्ट नहीं रहा मजा कर रही हो क्या मैं सच कह रही हूं मैं तुम्हे छोड रही हूं मैं लॉस्ट इंट्रिस्ट नू मुस्स् Killer क्या? स्रव भूल ही नहीं होई बहुत सारी mistakes, जब ही मुझे तुम्हारा साथ står ही था तुम नहीं थे अगर मैं बांच बचे तुम्हें बुलाती हूँ तो तुम छे बचे तक आते हो घर में हो तो खामोश, डोड में हो तो रूल्स और हॉस्पिटल में हो तो प्रिंसिपल्स एथेक्स, कहीं भी तुम कुछ भी नहीं बोलते लड़ते नहीं हो, मारपीट नहीं करते तुम्हें एक बिनाधार वाले ओजार हो ओके, मानती हूँ तुम बहुत अच्छे इंसान हो तुम्हें देखकर लगा था कि हमारी जोड़ी जम जाएगी तुम्हारी शराफत से मुझे बहुत टर लगने लगा है सलीम यूनो, आइम रेस्लिस दो दिन आराम से सो जाओ सब कुछ ठीक हो जाएगा मेरा सिर्दर्द मामूली सी एक नीम की गोली से ठीक नहीं होगा सलीम हर बात में जल्दबाजी अच्छी नहीं इंविटेशन ले जाकर घर में रखो मैं शाम को तुम से बात करूँगा मैंने सोच समझ कर ये फैसला किया है सलीम फिर तो मुझे क्यों फोर्स कर रहे हो मैंने अभी अभी जो भी कहा वो मेरा आखरी फैसला है ये पेशन कहा है शिफ्ट कर दिया सर शिफ्ट कर दिया कहा पता नहीं सर कल जिस पेशन को एडमिट किया था वो कहा है गोपाल उसके रिलेटिव उसका इलाज दूसरे होस्पिटल में कराएंगे ऐसा कहकर ले गए विचारी का कोई नहीं है सिवाए माबापके जरा सच बताना पेइमेंट की प्रॉल्बम थी न पेइमेंट की कोई बात नहीं थी सर कौन से हस्पिटल में लेकर गया है पता नहीं सर हमारे एमडियंस में लेकर गया न नहीं सर, प्राइबिट एमडियंस था सर, एमडी ने आपको खास तर पर पर पार्टी में बुलाया है ओके बोल देना मैं आऊँगा लांस्ट येर हमारे हॉस्पिटल को एक सो चालिस करोड का प्रॉफिट हुआ उसमें से दस परसेंट आई मेन चौदा करोड रुपए इस हॉस्पिटल में काम करने वाले आप सभी लोगों को मैं गिफ्ट में देता हूँ नेक्स्ट येर हमारा टार्गेट थीन सो करोड होना चाहिए उसमें से आप लोगों का शेर थर्टी करोड ये आप लोगों का हॉस्पिटल है ये आगे बढ़ेगा तो आप लोग भी आगे बढ़ेंगे रेडे सेर रेडे को मैं गिफ्ट में देने जा रहा हूँ एक BMW कार उस कार की कीमत चानते हो 83,60,347 रुपीज और पार्टी खत्म होने के बाद तुम्हें इसी गाडी को लेकर अपने घर जाना है आपकी लड़की को बिना डोनेशन के हमारे कॉलेज में फ्री सीट वाँ सखी के कॉपरेशन के लिए एक छोटा सा गिफ चोटा सा घर हमारी तरह से एक फ्लैक्ट इन फैक्ट इस पार्टी में जितने भी लोग शामिल हैं सब के लिए गिफ्ट है जो घर तक पहुंच जाएगी अनफॉर्चुनेटली सलीम साहब हम सबसे विदाई लेंगे सॉरी सलीम, यूर डिस्मिस्ट सलीम साहब ने अभी तक हमारे छॉस्पिटल को चुछ बिसनिस दिया है उसकी बदले में very good human being, service minded and an example doctor, he deserves it तरन के सलीम के नाम इस पार्टी को सलीम का फेर्वल पार्टी के रूप में आपना। रूप में आँप्टी करेंगे। वत करेंगे। इस सोथ एफ्टिय। सकी प्जूर थेकाँ ह्त प्सकेज़। सक्की वई काना का जिस पे हम सब नाचेंगे, में? अगो… बनना के रहत 足तत了 आतली इक वाक्ताहित आतली सकी थरणि़ दुट तू के ब Patriot आतली Sakyra योखताडाडो मत विव अतली सक्की थे अठाड रां सक्की थे रां कॉम मत खाल हूथ झाल झाल सब्सक्साथ ने हो जुआ हो सलीप बनालस ने है फर भी हाँ फर भी हो भी हाँ भी पर भी हाँ पर हुआ देदा यह पार्टी तुम्हारी तरफ से यहां बैठ करी कर हियो बिल पे कर के जाना के जाना क्या करो तुम सब सालिम की पार्टी यह तालीम अपरे से इसलिए इसका बिल पे करेसे डिए प्रफद गश्याथ कि ने घूव्त है चांड थाट दो प्याए कि राख प्रफ खार्फ उख नौग षू ओख नौग झाए उग जुत को तडिय आख उडिए नौदिय को तो प्रे अए उटमा इए नौग ध झांड जुट कि ने गाए उल गए उडिएर कि यह वह झाए ले नौट मेरा बैकान ने, मेरा बाई कहा है। सम्हल जाओ रासकर्स वरिजनल डॉक्टर हो गया, वरिजनल डॉक्टर वरिजनल हो भी इस रॉक्स कितरे इस्तिमाल करते हैं उसका नाम है अचेस्मेंट मेरी नजर में ऐसे ससाइटी वाले अन्फिट हैं तो भागल लोग गलत करने वाले ही यहां राज करते हैं क्या होगा हमारे देश को वजब कि नो पारकिंग बताब किस की गलती है नो पारकिंग में गारी खड़ी करने वाले शरीफ लोग हैं और मैं बदमास हो नहीं कुछ तोड़ा है क्यों चिला लारा है कि से उची आप पांद कर रहा है चला अदर हटाओ तुम लोग मुझे सुधरना चाहते हो ना देखो देखो मैं सुधर गया रुक अगरों पता बता तुम लोग होते को ना मुझे गलत कहने वाले अब मैं बताऊंगा क्या गलत है बाइब बताऊंगा क्या गलत है देखो यह गलत है देखो यह गलत है कि I stop कर दो कि अधिक अधिक कर रहा है कि अधिक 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 है इसलिए रूल्स को फॉलो करने के लिए कि अधिक आप और आप भी कहते हैं कि रूसक फॉलो करो रूस फॉलो करो आप ही तोड़ेंगे तो गलत है ना बताये ना सब बताकर बोले ना बताने के सुन रहे हो जनाब बोतल चड़ाकर हमें रूस सिखा रहे हैं बताओ इनका क्या करें पॉलिस चेशन लेकर चले या फिर सारा नाशा यहीं उतार दें आप गलत बोल रहे हैं वह तेरी तो चल चल आइसे नहीं करूंगा साब आपकर दो साब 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 करते होगे साब कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो सुष्ण कर दो सर्फ सुरी सर, मैंने तुम्हें बुलाया क्या, जरा समझाए ना, सर, बेचारा पढ़ा लिखा लगता है, शरीफ लग रहा है, छोड़ दीचे सर, हाँ, जाओ ना यार, जाओ अपना काम करो, जाओ, सर, मैं डॉक्टर हूँ सर, डॉक्टर, आइडी कार्ड है क्या, है सर, सर, क्या हुआ, इदर उदर क्यों देख रहे हो, आते हुए रास्ते में मिस हो गया सर, मिस हो गया, फिर इतनी पी क्यों, डॉक्टर को तो हमेशा रूल्स पर चलना चाहिए, बीच चड़क पर दूसरों को रूल्स नहीं सिखाना चाहिए, खास कर पुलिस वालों को, पढ़ लिखकर, पुलिस वालों से खेलोगे, तुम जैसे लोगों को सही रास्ते पर लाना हमें आता है, डॉक्टर, तभी तुम पुलिस वालों से डर्ना सीखोगे, माफ कर दो सर, अंजाने में गलती हो गए, तुझे मैंने उदर बैठने के लिए का था न, जाकर चुप चाप बैठो, बहुत इमर्जेंसी है सर, मुझे जाने दीजे, कहा ना तुझे जाकर बैठ, जा उदर, बड़ा शरीफ बनता है, इतनी देसा समझा रहों सुनी नहीं सुबह तक बैठेगा, कल ठीकाने आजाएगी, पोलिस वालों को रूल सिखाता है, तेरे जैसे एक हजार आते हैं यहाँ, शयाना बनता है, अगले हफते तुम लोगों की शादी है, इन्विटेशन बढ़ चुके है, अब वो कह रहे हैं, मुझे शादी नहीं करनी, अंकल, प्लीस, अइसा कुछ भी नहीं, फोन इदर ला, क्या कर रहा है, इसको फोन कर रहा है, हाहां में पॉलिटीक सिखा रहा है तु, हलो, तो किसी को भी फोन कर ले, कोई हमारा कुछ नहीं विकार सकता, समझा या, सर एक बार बात कर ले ना दीजे, एक हफते बात मेरी शादी ह जा ना जा बैट उदर जाके बैट ऐसा क्यों किया प्रॉब्लम है उसे लेकर आओ क्यों रो रही है इधर आओ क्या हुआ जी कि फोनी में उठा रहा है मुझे बात करने के लिए बुलाते ही रहते हैं इतना क्यूं शर्मा रही है कि अधिक है हम देख लेंगे इस मामले में पैसे ही नहीं रहता साब पाकड़ू से कि से फिच्षा कि अधिक है है सब्सक्राख करें तुछ अभीलों होता चर्श भीलों है यह रखाल है एग्श्चा पायों वांत करें अश्यारी आद मैंका पंदे तुझे आज़ा है यह वाआद मत धुर्चा पतो है कंद नुख रुचों! बुचाने! बुचों! आटो! dividendवants, dividendवants, dividendवants! जल्दी में हों पूस, जल्दी सेलेचुल, भய्यça, चलो, प्लीज. पुलिस वाले को बेवकूब समझता है मैं चाहूं तो तुझे यहीं भून दू हमसे पंगा लेता है तो अब मैं तुझे दो साल के लिए जेल में सड़ाऊंगा तब तुझे पता चलेगा पुलिस क्या चीज है इधर उदर क्या देख रहा है फिर से भागेगा बड़ा कॉस्टली फोन यूज करता है रे अब इस फोन को मैं अपने पास रखता हूं जब तक यह फोन मेरे पास रहेगा तू नहीं भाग सकता वा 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 मतलब तू लड़कियों का भी शौक रखता है यह मामा कॉन है रे वो मेरे ससूर है सर मतलब तेरी शादी हो गई क्या अगले हफते मेरी शादी है समझ ले तेरी शादी हो गई दूला तू जरूर बनेगा पर ससुराल सरकारी होगी बेटा अब तो तू गया दो साल से बाहर आने का कोई चांस नहीं है तेरा नान बेलेबल केस छोंक दूंगा जमानत मिलने में भी पूरे तीन महिने लग जाए फोन क्यों नहीं उठा रहा है हलो सलीम बेटा अलो कौन मैं जी अस पुलिश टेशन का इंस्पेक्टर बोल रहा हूं तुम्हें अकल नहीं है क्या एक मुझरिम को अपना दामाद बना रहे हो तू जी लगतो बतकर कर dealt संPO, आथ अशां सिल भालो क्यों कर चाता सकते हम सहते तया उसे उलेते हैा बना उलेतार भालो को फेछते विसे स Clapham है क्या वभाता सेता बना सब्सक्त, वाख है वालो भाल बनातो धुमना बना सकते हैं औि सके सकते हैं प्यां स्थान सकते हैंना में नहीं नहीं गोली में चलाना सर कानून हाथ में मत लो सर यह गलात है सर गोली में चलाना प्लीज दस साल पहले ट्रेनिंग में ऐसी दोड लगाई थी बीते सालों में कुट्टे के जैसा दोड़ाये उसने मुझे जबान बाहर निकलाई बड़ी जालिम चीज है वो सर्विस रिवालवर लेके गया है वो मेरा उसे बताऊंगा कि मैं क्या हूँ कहीं भी तुम कुछ नहीं बोलते लड़ते नहीं हो मार बीट नहीं करते क्यों तुम्हें बिनाधार वाले आउसार हो मैं ये शादी नहीं करना चाहती अब मैं तुझे दो साल के लिए जेल में सड़ाऊंगा क्यों भी तुम्हें इतना कुरूर आगया क्यों पर वाला पाईसा देरा और तुने उसे तुक्रा दिया तुने मुझे निचा देगा तुम्हें मिट्टी में मिल गया है अब इम्यूनिस पालटी में तुने पीत्तरे को जगा नहीं मिलेगी सम्झा उट्चा अब आण चाहडो मार जाडो पर दो पर जावाने जो हो जदे बने दो जदे ढूरा है अब तरस बाजे पांजे ओंगा डाले जदादा लेट मत करना जदा लेट नहीं का सिर्फ एक छोटी सी कार के लिए हजार लोगों के जिन्दगी परबाद करने वाला तो एक शरीफ डाक्टर है वो भी सेकेंड नॉबर का है वो मेरी काम यामीने मुझे दिला है अब मैं चाहू तो तुझे काई भी नौकरी नहीं मिलें कि जाता अब एक अलफाज भी तेरे मुझे निकला तो जिन्दा पोस्टमाटम करतूंगा मुझे लगादा तुम वाकस नहीं आऊगे कैसे आना हो यहां पैरे एक स्मॉल पैक दो क्य होता हिए थिए Alright Hey, Take Him out! Take Him out. From here! क्या है वे tenny met ? ह शुइन हऊंपिडल चला रहा है ? kattle खाना… जवाण स्टाफ के साथ शराप्यकर आयाशी करने तु.. मुझे गलत कहता हैं तु, मुझे गलत कहता है कि पैदा होने से लेकर पोस्त माटन तक से पैसा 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 सलीम सलीम रुख जा यार उन कमीन को तो तु जानता ही है ना तो फिर तु ऐसा क्यों कर रहा है यार ये बता तेरे पास ये गन कहां से आई हाँ देख ये सब अपना काम नहीं हाँ ये गलत रास्ता छोड़ दे तू चल मेरे साथ हाँ तुम टेंशन मतलो सौमे मैं गलत रास्ते पर नहीं जा रहा हूँ मेरा दिल जानता है मैंने आज तक किसी के साथ गलत नहीं किया है सौमे मेरे शराफत किसी को रास नहीं आई कोई कहता है कि करोडो कमा कर दो वरना नौकरी छोड़ कर कहीं और चले जा कोई कहता है कि गुनाव में मेरा साथ दो और करोडो कमा यह सब तु क्या कह रहा है और वो पेपर में क्या छपा है? तुम इतना भी नहीं समझे स्वामी, मुझे नौकरी से निकालने के लिए कुछ भी इल्जाम लगा सकते हैं आज मेरी आत्मा मुझे धिकार रही है स्वामी, लगता है मैं पागल हो जाओंगा क्या बताँ, एक पुलिस वाले को रूल्स बताया तो मुझे दो साल के लिए अंदर करना चाहता है ये बताईए गन है किसकी? उसी की है, दो साल की सजा काटने से पहले आज का एक दिन सब शैतानों का बाब बन कर जीना चाहता हूँ मैं चलता हूं सौमे सलीम, सलीम! ये वपक एक हुवाली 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 हुपार्ण हो एक है पिन खभादा ये खाया झाह वुपार्ण काह थीजし झाल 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 मस्करा लग क्या हूँ दीवाने तुम अंदर कैसे जिस्टायासे चोड़ा मजे चोड़ा मजे चोड़ा मजे पुझे तबनाने पे सहीए यारसे बगड़ना यार क्या कर रहा बीड़ू जा कर देख कौना ये का लो भए अर्णा ऑार लो ब HC का लो पसली झाल आप माठा है? आज के मुख्य समाचार अभी अभी हमारे सववादाता से यह खबर मिली है कि अचानक होटल वाइट पैलस के अंदर से गोली चलने के आवाज आई है यह गोली किसने चलाई इसका पता नहीं चल पाया है ओाज चाज बहीं होज़क रब शाज़ से मुनिनुर्श्स के लगा उसनेवने इसक लोली किसने के लुछाज़ विदके लगड़ से पन फ्रोफ यहहऊ उज खबर ठशके लगाज़. एक खास ब्रेकिंग नियूज गन की नोक पर एक अचान आदमी ने चार लोगों को होटल वाइट पैलेस में बंधक बनाकर रखा है हमारे समवादादा से हमें ख़बर मिली है कि उसमें से एक हमारे राज्य के मंतरी का बेटा है उसके साथ साथ उसके तीन दोस्तों को भी बं बंधक बनाया गया है इसके कारण का भी पता नहीं चल पाया लेकिन गन की अवाज सुनने वालों का यहीं कहना है कि किसी बड़े कारनावे को अंजाम देने के लिए ही ऐसा किया गया है कि अब कि अब कि अब कि मारा से सारी गाड़ी को अटा हो जल्दी अब देख नहीं है इसे होटल में से बुली चलने के आवाज आई थी सारे गेस्ट को सेफटी से बाहर निकालो यहां पर कॉन ठहरेत है उनका पूरा डीटेल्स लो विद्ध आईडी प्रूफ जिस किसी पर शक हुआ तुरंद रेस्ट करो विटनेस कॉन कॉन है ये भी पूछो इमिडियेटल यह काम होना चाहिए डूइट कुएट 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 इससे पहले तुमने उसे कहीं देखा है क्या नहीं सर इस होटल में सीसी टीवी कैमराज लगे हुए ना बिल्कुल लगे है सर तुमने उसे देखा है ना अगर उसकी तस्वीर दिखाएंगे तो पहचान लोगी पहचान सकती हूं सर क्यों जुआ करना केमरा उपर लो भूस आदमी पे पांस करना क्यामरा टू चालू करो तो प्रक्राइब हां वहाई है सर बढूत करना हां थोड़ा थोड़ा हां चटकरों किसी और कामरे में एकार साथ कामरा इस खेर कि लिए लगए फूटेज नहीं बसी एक ही है इतने बड़े होटल में इस्राथ हार्ट केमरा कि लानैं कि यहां खास्तव इ्मपोर्टन बियाई पी आते हैं इसलिए प्रेंट से नहीं लगाया सर्व गुण गुनाह का परदा फार्श होगा इसलिए मिस्टर जॉंसन मुझे इमीडिटली बात कने रेडी करो अगर बड़ी हमें क्यों बद्नेक बनाया है तू चंता है मैं कौनू अगर मुझे कुछ हुआ ना तो तू पचेगा नहीं इसलत से हमें छोड़ते समझे मैं जितनी देर यहां रात तेरी मुसीबत पढ़ती जाएगी हाथ खोल मेरा खोल हाथ खोल सुनाने देता क्या तुझे परस्ट विंग यह जगह हमारे लिए इंपॉर्टेंट प्लेस है सेकेंड विंग टास्पोर्स कवर करेगा थर्ड विंग यहां खास सा खानी बरत नहीं होगी यही से होते वे हमें यहां तक पहुंचना है और यहां से उतर कर वह भाग न जाए यह कंट्रोल रूम से जज़ा रखना है यहां पत्रोगे पंट्रोगे में आपका करना अब करना है आलो आलो बात कर अलो अलो डैट गुरू क्या हुआ बेटा तु सेफ तो है ना है क्या बात है तु बोल क्यों नहीं रहा हां तु जैसे कहीं चोड तो नहीं लगी है हां मैं ठीक डैट तु रो कियो रहा है तेरा बाप इसी चौहा बाब शराजिक का मंत्री है तो इस चौह बक्र हो नहीं देओ अ सब recognized तुझा भी घबराना मन इंम्त से रह इसके पीछे क्या मस्ला है ये बता भी ना पुंथ सब्सक्राइब करने ये बता वह है कौन है याद रख तुझे मैं जिन्दा कड़वा दूँ है यह केस कौन सा पुलिस वाला है उसे बुलाओ मैं उसे बात करना चाहता हूं जल्दी बात करो जारी है अलो तुम सब लोग उधर कर क्या रहे हो तुम इधर और आखर थेक यह और आखर अलो मैं होम मिनिस्टर बोल रहा हूं समझे और सौरी सर बहुत सारे रॉंग कोल साते रहते हैं मैंने वही सम्झाता सर कहिये नहीं सर सुन अगर मेरे बच्चे को कु तो किसी को नहीं छोड़ूगा मैं जानता हैं तो किस से बात कर रहा है जितने ही जल्दी हो सके उसे उसके चंगल से छोड़ा कि मेरे बच्चे को बाहर निकाल कितना और वक्त लगेगा बता सर बात करने की कोशिश कर रहे हैं इतनी जल्दी कैसे होगा उससे कब बात करोग सर, फोला रहा है कौन है बे तू? तू समझता क्या है? हमारे पास और कोई गाम नहीं है क्या चाहिए तुझे? बता ना, क्या चाहिए तुझे? रिस्पेक्ट रिस्पेक्ट चाहिए मुझे सी मिस्टर, आम चेरियन डेप्यूटी कमिशनर अप परिस, क्राइम ब्रांच इस ऑपरेशन का हेट बताओ, तुम कौन हो? और तुम्हे क्या चाहिए? गरम, एक कप चाहिए हलो एक, क्या हुआ? बता ना, क्या चाहिए उसे? उसे चाहिए चाहिए, आगा तो नहीं है बताओ, उसे चाहिए जसे चाहिए हुआ हुआ है हुआ हुआ है सर हमें उसकी फोटो मिल गए है जो अंजान शक्स ने बंदुक की नोक पर होटल वाइट पैलस में कमरा नमर 501 में पांच लड़कों को बंदक बना कर रखा गया है उनकी पहचान हो गई है इसके बारे में जो भी जानकारी देगा उसे पुलिस ने अपनी तरफ से इनाम देने की खोशना की है होम मिनिस्टर के लड़के और उसके साथियों को कोई नुकसान नहीं पहुँचाया गया है उसका ऐसे करने की पीछे मंचा क्या है यह अभी तक पता नहीं चल पाया नीचे का नजारा देखकर मुझे बात समझ में आ रही है कि तेरे जिन्दगी कितनी केमती है हुआ है मैं डॉक्टर रेटी बोल रहा हूं सर आप जिसे टीवी पर दिखा रहे हैं उसे मैं अच्छी तरह जानता हूं मेरे साथ काम करता था उसका नाम सलीम है सर वो एक डॉक्टर है आप कुछ फिक्र मत करो सर उसका मोटो क्या है यह भी हम पता लगा लेंगे इन केस अगर वो ट्रेरिस्ट भी निकला तब भी एक्ष्ट्रा फूली स्फोर्स मंगवाकर आपके लड़के को बचा लेंगे सर असलाब ऑलेकूम सलीम भाई वेरी गुड सर मान गया पैचानी गया आप मुझे मुझे सिफारिश की जरुरत नहीं ये बताओ तुम किस के लिए काम करते हो अलकाइदा सिमी के लिए क्या फिर मुझाहिद दीन हो सर माना कि मेरा नाम सलीम है सर लेकिन मेरे नाम से आप क्या सोच रहे हैं सर इससे अच्छा तो आप मुझे विजय बुलाते एंथोनी बुलाते वो मुझे मंजूर था लेकिन इतना बड़ा इल्जाम मेरे उपर मतलगाओ सर ये ग को हाफ एनर का टाइम देता हूँ सिल्वा नॉर्थ मेड्रास रावडी सिल्वा उसे तुरंत इहां बुलाई है वो यहां क्यों आएगा ये ना मुम्किन है पहले उन चारों को नीचे भेज़ सलीम तुवाकिर कर क्या रहा है घबराये मत मिस्टर परियन मैंने उस दड़के के पैर में गोली मारी है अब सीधा उसकी टांग ही छेद कर दूगा मुझे जवाब चाहिए मेरे का नासुनने के लिए तयार नहीं मिस्टर परियन मालिक वहां से अभी फोन आया था यहां कहा उसने कहा सिल्वा को यहां ले आओ इसलिए वो तो पता नहीं सिल्वा को नहीं लाया तो छोटे मालिक को मारने की धमकी दिये मालिक मुझे लगता है कोई कम्भीर मामला है तुने पुलिस पर हांथ उठाया गॉली चला गॉली मेरा लिए कुछ नहीं है पाई यह चौड़ो इस से जाने दो उस निपटलिके बाद में मिनिट सक्षाब का फोन आया था अलार्ष्व हो लाई है काल हुआ है कि उससे अब तक आप लोग ने अरेस्ट क्यों नहीं किया लगता है आप लोग भी उससे डर गए है कुछ जवाब क्यों नहीं देते रूल्स जानते हैं ना उसका कोई नहीं है बेचार आनात है इसलिए मैंने शादी के लिए हां कर दी बात में पसंद नहीं आया तो मैंने ना कर दिया बस इतनी सी बात है और मैं कुछ नहीं जानती मुझे उसके अंदर जरा से भी मर्दानकी नहीं देखी इसलिए मैंने उससे उसे खुद नहीं पता कि वह क्या कर रहा है ओके मैं संभालूंगी रोम नमर क्या है नो तुम आपने हाथों में गण लिया हुआ है तो उसके हाथ में गण है सलीम को मैं अची तरह जानती हूँ, वो मुझसे प्यार करता है, वो मेरी बात नहीं जालेगा नहीं मैडम, अब जबर्दस्ते रिस्क नहीं ले सकती, जुस्स बी कूल, ओके कमांडो, सलीम की गल्फ्रेंड उपर जा रही है, उसे कुछ ना हो ऐसा ठ्यान रखना, ओके सर, मुझे लड़की पर डाउट है, उस पर नजा रखना, मूव सलीम, सलीम मैं इशा बोल रही हूँ, सलीम, मेरी आवास सुन रहे हूँ ना, मैंने खुछ से में कुछ भी कह दिया, तो तुम कुछ भी कर बैठोगे, क्या, सलीम तुम गलती पर गलती किया जा रहे हो, तुम्हारी बज़े से मेरी इशत मिटी में मिल गई, मेरी बात मानो, उन्हें छोड़ दो, जिस्ट ओपन दोर सलीम, सलीम तरा, सिल्वा आ गया, सभी लोगों को अलर्ट कर दो, ओवर, तुम्हारे कहने के मताविक सिल्वा को ले आए है, मुझे उन लड़कों को देखना है, आप उन लड़कों से बात कर सकते, आपको तीस सिकेंड का टाइम देता, आपको तीस सिकेंड का टाइम देता, यह टाइम स्टाट्स ना, कौन गुरू, तुम जरा भी डरना मत, हर हाल में हम तुम्हें बचा लेंगे, मेरे सवालों का हाँ या ना में जवाब देना, उसके पास गन के सिवा कोई और हतियार है, गुरू, डरो मत हिमत से बताओ, हम है ना, तुम डरो मत, गुरू, गुरू, मेरे दे हुए 30 सेकेंड्स, पूरे हुए मिस्टर परियन, मेरी बात सुनो सलीम, तुम्हें क्या तकलीफ है, मुझे ये बताओ, उसे सॉल्व करने के लिए मैं हर हाल में तुम्हारी मदग करूंगा, मेरी बात मालो, लड़ाई जगड़े में कुछ नहीं रखा है, कोई भी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन गन से नहीं होता है, मेरा ब्रेन बोच मत कीजिए मिस्टर परियन, अब आप वो कीजिए जो मैं कहने जा रहा हूं आपसे, होम मिनिस्टर विक्रम पूर्णिया, इस शर मैं तुझा आखरी बार समझा रहा हूं, पुलिस को अंडरिस्टिमेट मत करना सलेम, अगर तुझे अपनी सिंदी की प्यारी है, तो उन चारों लड़कों को सुरक्षित नीचे भेजो, मैं भी आपको आखरी बार समझा रहा हूं, मिनिस्टर यहां नहीं आएंगे, अगर को यह बात दुबारा आपने कही, तो इन चारों में से हाँ कोई जिन्दा नहीं बचेगा, शूट, सर, पिशाना चुकिए, सरी सर, किस से पूछ कर ओडर पास किया, हमारा मकसद उसकी चान लेना नहीं है, बिना ओडर के आक्शन नहीं लेना है तुम्हें, दूँट, वर अवर, यहां पे और पूली स्फोर्स वेजिए, यहां अभी पूली स्पोर्स बेजिएं यहां पे अबी इए एक और से बाड़ी गिरी है, वर यह वर बिनादी आछीं एक पुपर से एक मारी इच आँ आप तामिलनाडू के होम मिनिस्टर के बेटे को बंधक बनाने वाला एक उगरवादी है ये उसकी एक्टिविटी से पूरी तरह सावित हो गया है उन में से एक को नीचे फेक कर उसने एक धमकी दी है अगर उन तीन लड़कों के जिन्दगी चाहते हो तो होम मिनिस्टर को फारण बुलाए जाए ऐसी उसने मांग रखी है मिनिस्टर को बुलाने के लिए कहा तो तुमने मुझे मारने का प्रोग्राम बना दिया इस सलीम को इतने हलके में मतलो मिस्टर परियान बाकि तीनों को जिन्दा देखना चाहते हो तो मिनिस्टर को यहां बुलाओ इस वद्वाजी तेरे हाथ में मेरा भी वक्त आएगा उस वक्त में तुझे तुनिया से उठा दूगा डमिट गुड लग सेर वोम मिनिस्टर के बेटे को बंदग बनाने वाला एक उगरवादी है यह उसके एक्टिविटी से पूरी तरह से साबित हो गया है जिन चार लड़कों को उसने बंदी बना कर रखा था उसमें से एक को नीचे भेग कर उसने धमकी दी है और वो धमकी यह है कि अगर उन तीन लड़कों की जिन्दगी चाहते है तो होम मिनिस्टर को तुरंट यहां आना पड़ेगा इसकी वज़े से सारी राजनिती उधल पुतल हो गई है उन चार लड़कों को बंदग बनाने की वज़े क्या है यह अभी पता नहीं चल पाया है उस उग्रवादी ने मिनिस्टर साब के बेटे के दोस्त को चार माले से नीचे भैग दिया है वो इस वक्त शहर के एक हॉस्पिटल में जिंदगी और मौत के बीच में जूल रहा है अभी पता चला है कि होम मिनिस्टर वहां जल्दी पहुँच रहे है आगे की खबरों के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रही है पत बोचा कौन है चेरियन, कौन है चेरियन, है? आइम चेरियन सर्व वह अखर चाहता क्या है, उसने मुझे यहां बुलाया, तुम्हें यहां चला आया, आउससे को के मेरे लडगे को छोड़ दे जी उसे फोल लगाव तुम्हारे वस की बात इधर लाओ, मैं बात करता हूँ हलो, मैं होम मिनिस्टर बोल रहा हूँ, देखो मेरे भाई, मेरी बात सुनो, तुम्हें क्या चाहिए, वो तुम्हें मिल जाए तुम्हें मेरे लडगे की गिर्वान में हाट डाला है, मतलब यहां की गर्मन्ट की गिर्वान में, समझे, तुम्हें मेरी बात सुनो, तुम्हें जितना पैसा चाहिए, बोलो वो तुम्हें मिल जाए, लेकिन मेरे लडगे को फॉरण छोड़ दो सर मेरी जिम्मधारी है तुमसे कोई कुछ नहीं पूछेगा मैं आखिर हो मुझे उम्मीद है कि तुम समझोगे तुम सोच भी नहीं सकते मैं इतना बड़ा अमाउंट तुम्हें बहुत आराम से दे सकता हूं लेकिन पहले मेरे बच्चे को छोड़ दो क्या कहते हो क्या है तु नचेरियन बोल रहा हूं सी मिस्टर परियन अब मैं आपके सिवा किसी से बात करना बिल्कुल पसंद नहीं करूंगा यूं मैं कोई पंदर हो जो तु नचायक और मैं नाशता रहूंगा जरह से भी मत तु सामनिया कर बात करूंगा फिर तुझे बताता हूं मेरी फिक्र मत किजे मिस्टर परियन इस वक बहुत गरम हो गए है आप इसलिए मैं आपको एक गर्मा गरम खबर देता हूं कल रात से एक जान धीरे धीरे निकल रही है मेरे बताए अड्रेस पे जाएंगे तो उसे बचा सकते हैं हम तेरे किसी भी कहे बात को बानने वाले नहीं है अड्रेस चाहिए या नहीं चाहिए अब बोलो प्रभू सर हमने पूरा सर्ज कर लिया है यहां कोई नहीं है लगता है तुम लोग उसता कभी तक नहीं पहुंचे अरे, चौह जाए लोगती प्रमी पहने, पहने, पहने वह सब ठीक तो है नभी ओके वोट चोबियो से रिखो कर दो कि मुझे तम लोग कौण्व सा या रहे हैं होस्पिटल नहीं सर हम लोग इस वक्त होटेल जा रहे हैं अरे क्या मुझे भी क्हाना आप्र चुम्द कोई ले चलो अप जरा शांत रहें सर अब तक तुम लोगों ने कोई काम ठीक नंग से नहीं किया है अगर आइसा ही चलता तो मुझे उपर जाना पड़ेगा मुझे सच सच बता हुआ क्या बात क्या बताओ अब तक तो यहां जिन्दा क्यों खड़ा मेरे सामने हां वहीं मर जाना चाहिए था बड़ी बड़ी बात ही करता रहता है जरा भी अकल नहीं है हराम काखाखाखे जिस्म तो सांच जैसा मोटा बना लिया है लेकिन धिमाग बिलकुल भी नहीं है बात क्या हुई बता कि अग्या है ति आजी कुमार सहब आए है अग्या दो मैं आ रहा हूं ठीक है सर लड़के को कुछ नियों होने चाहिए ओक है एक मिनट से इधर आंगे सर प्लीज तुम लग ज़रा बहर जाओ सर सीम साब ने क्या कहा आपको जो करना है करो लेकिन पार्टी का नाम खराब नहीं है उन्होंने यह नहीं कहा कि मेरा लड़के को सही सलामत बचाईए और साथ में पार्टी पर कोई दाग ने लगए यह भी दियान दो करना है यह वात मैं अची तरह से जानता हूं उन्होंने यह का वो का यह कर अगर तुम लोगोंने ज्रावी चूप की ना और मेरे बच्चे की जान को कुछ भी हुआ तो मैं तांडव मचा दूगा ऐसा मैंने का यह वात तुम जाके सेम को कह दिना कर दो हाँ हाँ साहब आप सलीम है ना साहब मैं सरोजा का पिता हुँ साहब वे कि अजी पता है कि नेरी बच्ची कह रहा है नैक हो अपनी बच्ची से मिलना चाहते है जिससे पूुछता और फुह जना मुझे आप काहा रहा है अज साहब stories a wellness a head निजो लेला है लेलो साथ, लेकिल मेरी बच्ची को ठीक कर दो साथ, मैं आपके आगे हाथ जोता हूं साथ, उसके अलबा हमारे कोई नहीं है साथ इस दुछिया में। किया है, क्या बात है बाइ, मैं बात करा था और तुमने फोन ही काट दिया, यह तो बहुत गलत है ना। सुन, मैं कौन हूं और तुझे यहां क्यूं बुलाया, यह तु अच्छी तरह से जानता है। देख मेरे भाई मेरी बात खौर से सुन मैं तुझे इज़त के साथ तेरे घर भीजवातूंगा वो भी नोटों से बरे सूट केस के साथ तू फॉरन में सेटल होकर वहां एंजोई करने के बारे में सोच भीकार की बातों में टांग मत तड़ा इस तरह का लालच अपने इशा मा को कहां चुपा के रखा है तुने चब चब बता दे तेरे बेटे ने और उसके दोस्तों ने मिलकर उस लड़की की इज़त लूटी और उसे मारने की कोशिश की ये बात तुमें मेडिया के सामने कहनी हो और ये मैं देखना चाहता हूं समझ गया वरना तुझे तेरा बे सोल एक से कुलोगाता हो आप धेखने सिलते ताक युट्णा चुण आप देख करशे कुड़ो च mot आपकड़ पकड़ो-पकड़ो पकड़ो नमाल के, पकड़ो वाट रविंग चैरिया तो क्या हो गया हलो बताओ तुम्हें क्या चाहिए सरोज और उसकी मां कहा अए कि ये पता लगाना है न तुम्हें उसकी कोट पुलिस ऐसे कई रास्टे हैं जिसस्टाप इट चार नाबालिक लड़के एक नाबालिक लड़की को उठा कर गैंग रेप करते हैं फिर उस पर ऐसी डाल कर उसे मारने की कोशिश करते हैं कैसे कि उन्होंने ये हिम्मत कौन है इसका जिम्मेदार अब तक उसकी हैवानियत पर तुम जितना परदा डालते आयो हो न अब इस पर परदा डाल के दिखा स्पीकर ओन करो मिस्टर परियान सोनो मिस्टर पूर्णिया कितना अच्छा नाम है तुम्हें इसी वक्त सरोजा और उसकी मा को तुमने जहां भी छुपा कर रखा है उसे लेकर आना होगा और उसकी इस हालत का जिम्मेदार तुम्हारा बेटा है ये तुम्हें मीडिया के सामने सरे आप कहना होगा ये काम जितनी जल्दी करोगे तुम्हारे बेटी की सेहत के लिए उतना ही अच्छा होगा अगर नहीं किया तो याद रखना आगले 10 मिलट के बाद तुम्हारे बेटे का ही केक अंकट कर नीचे किरेगा आई एसा है यो यो झाफना आई रखना हुाओ है आई नता है है दुख प्रूइए ऐसे लिए करते हैं कुट्राओ करते हैं टॉख झा जाते हैं प्रॉग दॉख़िए झाल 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 हम लोग मुश्किल परिस्तितियों में हैं इसका उपाय क्या हो सकता है जल्दी मुझे बताओ मेरे इसाब से अटेक करना बिल्कु सही होगा सर बट लड़कों की जान का खत्रा हुए बिना आटेक करने का कोई प्लान है अटेक करने का प्लान तो है सर लेकिन लड़कों खम बचा पाएंगे या नहीं ये बात कहना थोड़ा मुश्किल है क्यों मेरा लड़का है तो क्या मोर기 बकरी लग रहा है तूह्में Probably Mr.. Chair Mr..शर अब आप ही बताये आप ही ने उससे ज़्यादा बाते की हैं लेकिन अब उसके दिल में क्या है ये आपने ही ज्यादा गैस किया होगा आपके हिसाब से उसका अगला प्लान क्या हो सकता है अगर उसकी डिमांड्स नहीं मानी तो वो लड़कों को मार देगा चुब कर हम प्रेस वालों के सामने जाके सब कुछ सच-च कबूल कर ले इसके लबा कोई और तरीका है तो वो बता वना वो बन रखा अपना जुर करताई जू जूर माई गाड है कि मिस्टर प्लीज कम यह मिनिस्टर बेचारे बुरी तरह भास गया है अब उनका क्या एरादा है अब ज्यादा दिन तक टिके ने रहेंगे सर छे महिना या साल वर वे छोटे को किसी तरह निकाल लेंगे अब क्या कह रहें मैं समझा नहीं सर छोटे मालिक को अठारा साल होने में अभी तीन बहिना बाकी है वहां कर भी दिया तो भी माइनर के नाम से केस रेजिस्टर होगा एक साल या दो साल फिर बाहर आ जाएगा इसलिए मालिक राजी हो गए हैं यह ब प्लीज सब शांस हो जाएए प्लीज सब शांस हो जाएए वी हैव बेरी शॉट टाइम प्लीज को प्रेंट विद उस थैंक यू सर प्लीज एक आदिवासी लड़की की ये दुर्दशा करने वाले मतलब उसकी इजज़त से खेल कर उस पर जान लेवा हमला करने वाले कोई और नहीं मेरा बेटा और उसके कुछ साथी हैं जिस बात से मैं बहुत शर्मिन नहीं उन्हें क्या सजा मिलेगी ये बात मैं बहुत अच्छ आया वो बिल्कुछ सही नहीं था वो सीधा कर मुझ से मिलता दूसरे नेताओं से मिलता और बात्चित करता तो हम इस बात का हल निकाल सकते थे उस लड़की को इंसाफ दिलाने के लिए सलीम ने जो कदम उठाया वो कदम फिर चाहें वो मैं ही क्यों नहूं या फिर कोई औ नून के दायरे में रहकर करना चाहिए आज मुझे इस बात का अफसोस है कि मेरे बेटे ने एक पाप किया है और उसका प्रैश्चिन हमारी सरकार को करना पड़ रहा है मैं वादा करता हूं कि मैं गुन्हेगार को सजा दिलवा कर रहा हूंगा और ये बात मैं आज आप सब के सामने कह रहा मैं कोई पक्षबात बिलकुल नहीं करूँ है आपको अगर और कुछ जानना है तो पुलिस से पूछिए साइलेंस साइलेंस शांत हो जाईए शांत हो जाईए आप लोग आप लोग शांत हो जाईए क्यो जाईए इस प्साइ़ ऎसरो और मेना चल indem वारा भॉफ दरेन से नहीं कर वारा, है कि Ale यहीं कर जो मुने कनी हार, क्या दिते हो जाःए पुल लोगं बोलने वाला कोई ले है क्या? सभ देने वाला कोई ले है क्या? मेरा दुक्तर सुननने वाला कोई ले है इसम् réduब 거ी? ऐ बगornों तु मुझे भी उठा ले मेरे अपनों को लेकर तु मुझे आतन अपने के लिए प्लॉदय में क्यों चोड़दिया बग्रार? अज रात को तीन में से दो को मैं रिलीज करने जा रहा हूँ मेरी अपनी सुरक्षा के लिए गुरू को अपने साथ रखोंगा मुझे यहां से निकलना है मुझे एक कार चाहिए आज रात को ठीक दो बचे मैं गुरू को लेकर यहां से निकल जाओंगा होटल छोड़ दूगा मुझे अब तक लोट कर वापस नहीं आएगा मुझे कोई फॉलो नहीं करेगा अगर किसी ने फॉलो करने की कोशिश की तो गुरू जिन्दा नहीं बचेगा सुनो मिश्टर सलीम यह पॉसिबल नहीं है तुम्हारी हर शत नहीं मान सकते हैं तुम्हें यहां एक पचास पे कार तयार मिलेगी लेकिन तुम्हें तीनों लगों को हमें यहीं हंड़ोबर करना होगा मैं तुम्हारी चाल समझ रहा हूं और तुम्हारे नेताओं को अच्छी तरह से जानता हूं है इस मैटर को आप यहीं दबा देना चाहते हैं लेकिन मैं ऐसा नहीं होने दुगा नहीं, नो, नो पहले उसे बहां से बाहर निकल ले दो मेरे लड़के को केसे बचाना ही मैं जानता हूं उसे यहां कहे दो प्लीज सली मेरी बात सुनो मिनिस्टर का लड़का सिर्फ 17 साल कही है उस बच्चे को हम कानूनी दाओं पेच में फसाएंगे तो बहुत मुसीबत हो जाएगी अभी वो नादान है भगवान के लिए उस लड़के को कुछ मत करो समझ गहना हूं कि अग्याओं कि जालीज साल कि राजनीती में मेरे सामने कोई आख उठाकर खड़ा नहीं हो पाया लेकिन आज कि प्रैस वालों के सामने मेरी सारी इस्ट निलाम कर दी मुझे मार दिया मुझे जीतने जी मार दिया वो में मरेगा उसे मरना होगा मेरे लड़के के जूटने के फॉरण बात मुझे उसके मौत की ख़बर चाहिए समझे तुम कमानों उसको कहना किसी भी तरह की हालत हो तो सलीम के फोन से किसी को कॉल जा रहा है सर हलो मैं सलीम कान बोल रहा है आप कैसे हैं सलीम मेरी छोड यार यह बता दू कैसा है जिन्दा हूं स्वामी मुझे तुमसे एक हेल्प चाहिए थी स्वामी बोला यार हॉस्पिटल के मेरे लॉकर में तुम्हे मेरे एटियम कार्ड मिलेगा उससे सारे पैसे निकालकर शारदा अनाधाश्रम में दे देना स्वामी हो सके तो अपने पास से भी कुछ मिला लेना वो सभी गरीब अनात बच्चे हैं मेरा इंतिजार कर रहे होंगे निशा से मिलकर मेरी तरब से उसे सौरी बोलना स्वामी वो बहुत अच्छी है मुझे पता है वो मुस्से नारास है कल मैं जिन्दा बचूंगा या नहीं यह मैं नहीं जाता सौरी घर में कुछ जानवर और पक्षी है सौरी उन्हें ले जाकर किसी अच्छी जगह पे छोड़ देना सौरी उनकी देखभाल मेरे बात कोई और कर लेगा मेरे इतना काम कर देना प्लीज वो सब बहुत दिनों से मुझसे चुड़े हुए थे सौरी प्लाव एंद कर देखभाई झाल मुझसे प्लाव प्लेक में कार तुम्हारे कहने पर ही हमने तुम्हारे लिए गाड़ी मंगवाई है प्लेस टेक मैं कार, टेक मैं कार अब फिक्र मत करो सर, आपका बिटा सुरक्षित आजाएगा वारे कानू, फिक्र मत करो, फिक्र मत करो, कहते कहते 20 सड़क पर ले आया आपके लड़के को बचाने के लिए हम उस गाड़ी में सब कुछ इंतिजाम कर दियें लेकिन आपके लड़की की जित के आगे, हमारा सारा खेल बिगड गया से जाओ यहां से, होको मात, इतनी सारी पुलिस, इतनी सारी कंज, उसके बावजूदो यहां से पचके निकल गया सर, हैवानियात कंदंगा नाच आपके लड़के नहीं खिला था सर मेरे लड़के को कैसे बचाना ही, मैं अच्छी तरसे जानता हूँ, और मैं बचाओंगा भी क्ष़िए हम्साओंगा लावजूः का लड़के करते ही बार्याओादा कर लोड़के करे लोड़के का लोड़के का बाव पक्रावजूदों आपके लोड़के का पर का वीकल प्ताता हूँ, आपके को रूदे भी हालो गुरू डैडी तुझे कुछ वा तो नहीं मुझे कुछ नहीं हुआ डैडी वह कहा है वो मुझे गाड़ी से उतार कर कहीं चला गया डैडी मैं ECR के पास हूं लेकिन इस इलाके का नाम मुझे नहीं पता है डैडी एई उन सब को यहां बुला उसने मेरे लड़के को छो का सूरज उसकी चिता के साथ होगेगा और चिता मैं जलाओंगा है है हर आव है कि अजय को अजया है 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 अगे है माली कोट्वला में इस गाड़ी में नहीं था हमारा गुरु है सब्सक्राइल गुरू तुझे कुछ हुआ तो नहीं। मुझे कुछ नहीं हुआ है डाडी। मुझे यहां उतारकर वो कहीं चला गया डाडी। मैं इस वक्षिट एस्सी अर्ड के पास हूं। लेकिन इस इलाके का नाम मुझे नहीं मालूम है। तो वही रोग, मैं अभी पालू को वही भेज़ाँ, वह फोरान वहाँ पहुच जाएगा ओके देड़ी जाए सलीम ने तीनों को सही सलामत छोड़ दिया है, लेकिन सलीम पुलिस के हाथों से बच कर निकलने में कामियाब रहा है होम मिनिस्टर का बेटा घर लोटे समय गाड़ी के अक्सिडेंट में मारा गया है लोज़ यह जाएगा लोज़ खूपने में मारा गवाबावाल का मुलिस्टर का बेटाय जाएगा हूम मारा देड़ी